भारत के अन्मोल रतन, रतन टाटा का निधन हो गया है टाटा ग्रुप के पोर्फ चेयर्मेन रतन टाटा ने कल राच 86 साल की उम्र में अपनी अंतिम सांस ली बुद्वा 9 अक्टुबर को राद 11 बजे रतन टाटा का मुंबई के ब्रीच कैन्डी अस्पताल में निधन हुआ जहां जोने राच के सम्मान के साथ अंतिम विदाई दी जाएगी तो उनके यूँ दुनिया छोड़ कर चले जाने से पूरी दुनिया को घहरा सदमा लगा है पीम मोदी से लेकर रिलाइंस इंडुस्ट्रीज के चेर्मेन मुकेश हमबानी और गौतम अडानी ने उनके निधन पर शोग जताया है रतन टाटा के निधन से बॉलिवोट जगत में भी गम का महौल है कई स्टार्स ने उन्हें सोशल मीडिया के जरिये शरदांजली भी अर्पित की है तो वहीं रतन के निधन से सबसे ज़ादा दुख पहुचा है हिंदी सिनेमा के गुजरे दौर के अभी नित्री सिम्मी ग्रेवाल को एक्स गर्फ्रेंड खास दोस्त और अक्ट्रिस सिम्मी ग्रेवाल को रतन टाटा के निधन से बड़ा जटका लगा है सिम्मी ने भाव भीनी श्रिधांजली उन्हें दी है सिम्मी ने अपना दुख फ्यक्त करने के लिए सोशल मीडिया का सहारा लिया और अपने टॉक शो से रतन टाटा के साथ एक पुरानी तस्वीर साजा की जिसके साथ उन्होंने लिखा वो कहते हैं कि तुम चले गए तुम्हारा चले जाना सहन करना बहुत कठिन है बहुत कठिन अलविदा मेरे दोस्त बता दे कि एक दौर था जब रतन टाटा और सिमी ग्रिवाल एक दूसरे संग रिष्टे में थे दोनों के प्यार की खबर से जमाना वाकिफ था इनका रिष्टा तो शादी की मंजिल तक भी पहुँशने वाला था लेकिन फिर एन वक्ट पर इस रिष्टे का अंथ हो गया दोनों शादी के बंधन में बनने से पहले ही एक दूसरे से अलग हो गया जिसके बाद रतन ने जिन्दगी भर शादी नहीं की दूसरी तरफ सिमी ने दिली में जन में चुन्नामल वंश के कुलीन रवी मोहन से शादी कर ली थी हाला कि 1989 में वो भी अलग हो गए वहीं प्यार का रिष्टा खत्म होने के बाद भी ये दोनों एक दूसरे के अच्छे दोस बने रहे थे लेकिन अब रतन के जाने से इस दोस्ती के रिष्टे में अब सिर्फ सिमी रह गई है सिमी ने साल 2011 में एक इंटर्व्यू के दौरान रतन से अपने प्यार की बात को कबूला भी था उन्होंने बताया था कि दोनोंने कुछ वक्त के लिए एक दूसरे को डेट किया था लेकिन बाद में उनका ब्रेक अप हो गया पर वो हमेशा एक दूसरे की अच्छे दोस रहे सिमी ने तो अपने खास दोस्त के जाने से शोग जाहिर किया ही महीं बॉलिवुद से रतन टाटा का पुराना नाता रहा है आखिर उन्होंने बिग बियमिता बच्चन के फिल्म एद बार में पैसा जो लगाया था वो फिस फिल्म के पेड्यूसर बने थे लेकिन इस फिल्म की हालत ऐसी हुई कि रतन टाटा को अपने कदम पीचे खीशने पड़ गए थे इसके बाद उन्होंने फिर कभी किसे फिल्म में पैसा नहीं लगाया था तो अब उनके इस दुनिया से जाने के बाद बॉलिवर्ट सेलिप्स ने भी उन्हें नम आखों से याद किया है अक्टर सल्मान खान और अज्य देवगन से लेकर श्रधा कपूर और अनुषका शर्मा तक कई बॉलिवर्ट स्तारों ने सोशल मीडिया का सहरा लिया और रतन के लिए शोक व्यक्त किया आज ने अपने एक्स हेंडल पर रतन के लिए पोस्ट किया शुश्मिता सेन ने शोक जताते हुए अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर लिखा कितने सम्मानित व्यक्ती थे इश्वर उनकी आत्मा को शांती दे अक्ट्रिस तारा सुतार्या ने भी रतन टाटा को शरधांचली देते हुए इंस्टाग्राम स्टोरी पर पोस्ट लगाया है इस लिस्ट में अनन्या पांधे भी है जोनों रतन टाटा की स्टोरी लगाई है मैं फिल्मेकर करान जोहर ने इंस्टाग्राम की स्टोरी पर अतन टाता को नमन किया ब्योरो रिपोर्ट इट्वन्टिफोर्ट